कर लेती हूं रिमा जरा जश्न की तस्वीरे पार्टी दफ्तर से दिखाईए किस तरह से वहाँ पर भोली से पहले ही जोगीरा सारा रारा शुरू हो चुका है तो यह एक पर फिर से हम तस्वीरे अपने तर्शिकों को दिखा दे और मैं चाहूंगी कि चारों तरफ की तस्वीरे इस बीच वो जो मंच की तस्वीरे वहाँ पे दरसल वहाँ से अनाउंस्मेंट किया जा रहे है कारिकरताओं को यह कहा जा रहा है कि यहां पर सीयम योगी अदितनाथ पहुंचेंगे और कारिकरताओं के साथ होने खेलेंगे यह कहा जा रहे है और 2014 से लेकर अभी तरफ जो राच्चेवार जीत हासिल हुई बीचेफे को जो बड़ी जीत हासिल हुए उसका जिक्र किया जा रहे है और जैसे जैसे ये बड़ी बाते याद की जा रही है उस तरीके से कारिकरताओं का जोश देखते ही बंड़ा है तो चारों तरफ उस तरीके से स्रक्षा कि अब इनको साब भी किये गए है क्योंकि लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है सुबर से यहां पे गहमा गहमी है लेकिन आज कि यह तस्वीर यादगार तस्वीर है इस लिए ह से क्योंकि जिस तरीके से चोतर में हमने हो रहे दो यह कहा जा रहा था कि C.M. योगी कुछ दिर में पहुंचने वाने हैं, C.M. योगी पहुंचने वाने हैं, और आप लोगों के साथ रांगुलाल भी खेले के शका जाएं, किलना खुश हैं आप लोगुश हैं, यह बहुत जबागा खुशिक महुला कि हमारे हैं, हमारे प्राम में उसक्त, खबर ये कि केशर प्रसाद मौरे आगे चल रहे हैं, करीब एक हजार वोट से वो आगे चल रहे हैं, सिराथू सीट से, उपमुखे मंतरी केशर प्रसाद मौरे एक हजार वोट से आगे चल रहे हैं, केशर प्रसाद मौरे के बारे में ये बड़ी खबर इस वक्त, कितनी दूर केशव प्रशाद मौरिया के लिए हार के बराबर है ये क्योंकि जो आदमी डिप्टी चीफ मिस्टर रह चुका हो बाकी और चीजे मुझे लगता है केशव प्रशाद मौरिया की इमेज इसमें सबसे बड़ी बाधक हुई है और जो बीच के दौर में उनके बार और अब आगे हुए तो अभी मुंकिली तो आशा की किरण है लेकिन आगे की राजनीद भी इनको अपनी अप सुधारनी पड़ेगी या तमालनी पड़ेगी कि कैसे क्या किया जाए यह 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 जो बात कही जा रही है 261 का आकड़ा इस वक्त रुजानों में नजर आ रहा ह है लेकिन एक जबर्दस जीत मिली है जो समाजवादी पार्टी के लिए एक करारा जवाब भी है देखने का नजरिया है आप 2017 में समाजवादी पार्टी